दूशित भोजन करने से साधी समारों में शामिल होने पहुचे सैक्डों लोगों में लगभग आधा दरजन से आधिक जनाती फूड पोईजनिंग के शिकार हो गए एक के बाद देख करके जनाती बीमार होते चले गए जिन्हें आनन्फानन में सामुदाइक स्वास्तकेंद्र महमूदाबाद ले जाया गया जहां सभी का इराज किया चा रहा है जब इतनी संख्या में देराद मरीज स्वास्तकेंद्र में आना शुरू हुए तो अस्पताल में अफराद तफरी मच गई आनन्फानन में जनातीयों को अस्पताल में भर्ती कराया गया लेकिन वहाँ भी सभी के लिए जगा कम पड़ गई दो जनातीयों को एक ही बेट पर लटकाया गया जहाँ पर इसी दशा में उनका उपच्यार किया जा रहा है पूरा मामला महमूदाबाद थाना शेत्र का है थाना महमूदाबाद शेत्र के महला भट्टा से बाश्या की चौथी का वलीमा था शुकरवार दोपहर में आयोजित वलीमा में महले के लोग भी आमंत्री थे जिनोंने वलीमा खाया था शुकरवार रात वलीमा में शामिल महमद कलीम पुत्र सलीम निवासी महमूदाबाद खास की तबियत दिगड़ी तो उन्हें इलाज के लिए आनन्फानन में सियस्टी ले जाया किया जिसके बाद लगतार मरीज आते रही वलीमा में शामिल लोगों में बुज़ुर्गों वा बच्चों की तबियत सबसे ज़्यादा बिगड़ी गड़ा को लेकर इलाके में हड़कां पर मचा हुआ है वहीं सदरपुर से वलीमा में शामिल होने आए एक परिवार की लोग वहीं किसी प्राइवेट अस्पताल में अपना इलाज करवा रही है क्या बोले सियस्टी में तैना डॉक्टर आपात कालीन सिवाओं में तैना डॉक्टर अनवर का कहना है कि रातरी करीब 11 बजे उनके पास पहला मरीज आया जिसके बाद धीरे धीरे फूट पॉइसनिंग का शिकार लोग काफी संख्या में आने लगे डॉक्टर ने बताया कि सभी को अच्छे से दबाई दी गई है हमारे लोग यहाँ पर मौजूद है अब सब को रहत है उन्होंने मरीजों की संख्या करीब 40 से 50 बताई है मौगे पर पहुची पुलेस घटना की जानकारी पाकर तहसिलदार महमूदाबाद तहसिलदार महमूदाबाद, अशोक कुमार, सियो महमूदाबाद, रवी शंगर प्रसाद, कोतवा ना निर पांडे, सामुदाइक स्वास्त केंदर पहुचे और मरीजों के बारे में विस्तरत जानकारी दी डेस्क रिपोट अवध निउस इतने रात में इतने सारे पेशेंट आगे, इक किस लिए हैं, क्या हुआ था? अज इसी महमूदाबाद के शहर में, महला भठे में, एक दावते वलीना का प्रोग्राम था, जिसमें खाने में कुछ गवड़ी हुई है, इसकी वज़े से सब लोगों को फूट पाजनी हुई है, जिसमें अस्पताल में लगभग 40-50 लोग, उल्टी, दस्त, पेट में द और जो भी रिकार्मेंट्स से सारी चेज़ें की जा रही हैं, और कुछ लोगों को कम्प्लीट भी होगा, क्या हाला ठीक है सभी पेशन्ट के, अभी तो फिलहाल सारे पेशन्ट इस्टबलाइब है, क्या नाम है आपका, डाक्टर महम्मद अनौर,